हेलो एवरिवन काफी दिनों बाद मिल रहे हैं तो लास्ट वीडियो मेरा इस प्रकार था कि कुछ एक स्ट्राटिजी आपको शेयर किये थे बैंक निफ्टी में ऑप्सिन सेलिंग का जिसमें कैपिटल काफी ज्यादा लग रहा था पांच्छे लाक के करी में कैपिटल लग रहा था और जैसा भी स्ट्राटिजी था आपको जाना हो तो लास्ट वीडियो मेरा देख सकते हैं तो उसमें काफी सारे लोग को ये स्ट्राटिजी होगा तो इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे ही स्ट्राटिजी के बाद करने वाले हैं तो ये स्ट्राटिजी कहां से मिला हमको तो अगर आप बताएं तो ये सिंपल स्ट्राटिजी है बेसिक स्ट्राटिजी तो ट्विटर पे ऐसी हम रोज सर्फ करते रहते तो टुटर पे किसी ने एक strategy के बारे में कुछ जिक्र किया था तो उसी को मैंने और backtest करके थोड़ा सा changes करके यह strategy आपके सामने लाए है ठीक है और यह काफिसा strategy है क्योंकि हम market में है थोड़ा सा experience है तो वो समझ में आता है कि हां कौन सा strategy simple है और कौन सा strategy simple होते हुए भी काम क करता है तो इसको हम लोग अच्छे से detail में हम लोग बात करेंगे उससे पहले हम थोड़ा सा एक दो data point का बात करेंगे उसके बाद हम लोग strategy पर जम करेंगे तो time waste नहीं करते हैं आ जाते है strategy पर तो सबसे पहले data point का अगर हम बात करें तो आपको एक चीज़ बताए हम वह हम हम नेट पे खोज रहते हैं लेकि हमको उस तरह का चार्ट नहीं मिला लेकिन आपको अगर बताए हैं तो एक हम मानते हैं कि एक x-axis draw करते हैं ठीक है एक x-axis ड्रॉ करते हैं जिसमें यहां से एक y-axis है एक x-axis है यहां से एक एक point हम ड्रॉ करते हैं ठीक है यह सारे points 11% का इसमें minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 और minus 5 ठीक है यह हमारा एक चार्ट बनाएं ठीक है इसको axis बनाएं x-axis और y-axis इस पे हम लोग क्या plot करेंगे ठीक है आपको जो data past का 10-20 साल जब से है जो nifty bank nifty तब से हम उसका data बता रहे हैं तो आपको अगर बता हैं तो इस तरीके का एक histogram बनता है इस तरीके का यह क्या है यह histogram यह भी आपको समझाएंगे ठीक है यह भी आपको समझाएंगे ठीक है और यहां से यह छोटे-छोटे बनता है उसके बाद यहां से भी same ऐसे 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 फिर छोटे-छोटे बनता है ठीक है तो यहां पर हमको इस histogram में क्या दिख रहा है ठीक है इस बार में इस graph में वो सारे mid में ही सबसे ज़्यादा concentrated है ठीक है और जो बाहरी के side में है वो थोड़े से कम concentrated है और last video में जैसे एक वो strategy था तो हिंदी में ही था तो एक जन को था कि हां English में भी आप strategy बताईए ठीक है तो इस video में हम कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा जब हम strategy क के बार में share करें तो उसको हम English में लिख है ठीक है तो यहां पर हमको क्या दिखता है कि एक histogram है और histogram में mainly beach में concentrated है तो यह किस चीज़ का histogram है यह histogram है बैंक nifty और nifty का movement का ठीक है इसका मतलब क्या हुगा और यह percentage भी आपको बताए ठीक है तो यह है लगबग 80% total ठीक है example यह हम आपको approach बता रहे है ठीक है accurate हमको data याद नहीं है हम data देखें है ठीक है तो आपको बता रहे है 60 50 to 60% यह है यह वाला बार ठीक है यह है मान लिज़े 10 10% ठीक है और यह है something 22% और बाकी के यह सारे है ठीक है इसका मतलब क्या हुगा कि मोटा मोटी 70% of the time bank nifty और nifty में जो movement होता है वो 1% से कम होता है ठीक है कहने का मतलब कि या तो वो minus 1% से कम होगा ठीक है मतलब minus 0.5% या minus 0.7% मतलब minus 1 से जादा हुआ ठीक है और इधर 0 से जादा होता है लेकिन 1 से कम होता है मतलब 0.5% 0.7% तो 70% ऐसा देखा गया है कि 1% से कम move आता है सारे रोज bank nifty और nifty में और उसके हिसाब से बाकी के जो 30% है उसमें 1% से 2% से जादा move आता है ठीक है और अगर 2% से जादा का बात करें तो उसमें 10% भी नहीं आता ठीक है आपको hope यह समझ में आगा अब इस graph से हम लोग क्या करेंगे इस graph समझ को क्या समझता है कि 70% of the time अगर market 1% से कम move कर रहा है ठीक है अगर 70% of the time market 70% of the time अगर 1% से कम move कर रहा है तो अगर हम ऐसा strategy बनाया जो कि इस पे based हो जो कि 1% से कम move में हमको profit दे तो हमको उसका exactly 70% उसका win ratio मिल जाएगा ठीक है अब जब 70% win ratio मिल जाएगा तो हमको बस risk reward पे काम करना होगा अगर risk reward हम सुधार देंगे तो इसमें क्या होगा यह हमारा profitable strategy complete हो जाएगा ठीक है तो यह हमारा basic data point था ठीक है अब हम strategy का अगर हम बात करें तो सबसे पहले last video में भी आपको strategy जो बता था simple simple strategies हम share करना है जो कि actual profitable है ठीक है और long term में किया ज तो काफी अच्छे profits बना के देते हैं बस आपको consistently ठीक है रहना है उस strategy पर जो भी आपको बताएंगे तो उसमें भी हम लोग एक straddle का बात किये थे ठीक है straddle आपको अगर नहीं पता तो उस वीडियो में हम अच्छे से discuss किये हैं जा कर देख लीजेगा तो इसमें क्या है सेम चीज़ करना है ठीक है एक हम टेक्स्ट से पहले एक बड़ समझा देते हैं straddle हम लोग यूज़ करेंगे उसका जो जो criteria होगा ठीक है उसको हम अभी share करने जा रहे हैं और यहां से अपस्टा पर हम लोग चेक करेंगे कि कि इता margin लगता है क्या उसका payoff graph बनता है ठीक है और हम लोग margin को कम कैसे कर सकते हैं ठीक है अगर हम एक लाग के अंदर में कैसे trade कर सकते हैं और back testing भी करके दिखाएंगे पिछले 6 साल का ठीक है तो यह सारे वीडियो में बताने वाले हैं तो बने रही है ठीक है तो यहां पर हम text start करते हैं ठीक है text start किया है तो यहां पर हमारा first criteria क्या होगा कि we will open a straddle ठीक है यह हमारा first criteria है अब straddle का हमारा criteria क्या होगा तो SL जो होगा SL should be 20% ठीक है SL हमारा straddle का होगा वो 20% होगा और हमारा entry क्या होगा last video में आपको पता होगा कि हमारा entry हुआ था at the money ठीक है लेकिन इस समय हमारा entry out of the money होगा अगर मानते हैं कि अभी आपको मान लेजे कि अभी 30 40,000 पर चल रहा है market ठीक है 40,000 पर चल रहा है यहां से ठीक है 40,700 पर चल रहा है out of the money क्या हुआ कि out of the money मतलब दो strike price पीछे जाके ठीक है दो strike price पीछे जाके हम लोग बेचेंगे ठीक है तो इसमें क्या होगा कि 700 जो 84 है इसको हम लोग मानते हैं ठीक है एक बार इसका chart नहीं आपको बताते हैं ठीक है 784 को हम मानते हैं कि 800 है ठीक है तो 800 का हमारा जो है एक at the money है तो इसका at the money जब 800 है ठीक है 40,800 तो इसका call का out of the money कौन सा होगा second का ठीक है मतलब call का इसके बाद तो call का अगर हम बात करें तो उपर चले जाईए ठीक है मतलब 4,800 तो 4,900 का call out of the money हो गया और 41,000 का call out of the money हो गया ठीक है तो 41,000 का जो call है out of the money हो गया तो कितने points out of the money हुआ दो points है ठीक है निफ्टी में 50-50 point का strike price होता है 50-50 point के difference पे और इसमें 100-100 points पे होता है ठीक है तो दो point छोड़के हम छोड़के नहीं मतलब second जो point होगा ATM के बाद second जो out of the money का जो premium जो भी हम लोग बोलेंगे उस पे हम लोग trade करेंगे ठीक है तो call का out of the money है 41,000 का call हम लोग short करेंगे ठीक है उसके बाद नीचे से 48,800 का अगर ATM चल रहा है तो हम लोग इसके नीचे मतलब put का out of the money लेंगे क्या होगा उसका 38,000 39,800 ठीक है 39,800 का put short करेंगे ठीक है put short करेंगे तो हम लोग एक छोटा सा आप बता सकते हैं कि छोटे से range में एक strangle की तरह के work करेगा ठीक है आपको हम straddle बोले हैं कुछ cases में straddle में convert हो जाते हैं लेकिन हम straddle इसमें नहीं बोलेंगे इसको हम इसको बोलते हैं strangle में ठीक है छोटा सारे range में strangle की तरह work करेगा सिंपल है अब अब हम आ जाता है हमारा जो strategy था ठीक है कहां गया हम ठीक है हमारा strategy में कुछ क्राइटेरिया हम लोग लिखेता है SL should be 20% ठीक है इंट्री जो होगा हमारा इंट्री वो out of the money two out of the money लिखेता है ठीक है मतलब हमारा जो अभी ATM चल रहा है ठीक है उसको उसके बाद क्या जो second number पे जो strike price होगा out of the money का उसको हम लोग sell करना है ठीक है two out of the money sell करना है ठीक है put और call का दोनों का out of the money sell करना है ठीक है और यह एक तरह से strangle बन जाएगा ठीक है strangle यहाँ पर लिख देते हैं straddle लिख दिए है ठीक है strangle हम लोग on करेंगे ठीक है अब हमारा जो target का अगर हम बात करेंगे तो target हम लोग fix नहीं रखेंगे ठीक है और हमारा जो daily का जो stop loss होगा ठीक है एक lot के हिसाब साब को बता अब उसके बाद यह हमारा सब कुछ हो गया अब next criteria हम लोग का होगा जो हम लोग trailing करते हैं trail SL करते हैं उसका होगा ठीक है तो trailing SL हम लोग का इस तरीके से होगा कि whenever whenever 30% of the is completed whenever 30% of the premium DK is completed we will trail our SL by 15% ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब आप एक बार देख लिजेगा फिर से अब मतलब बताते हैं पहले हमारा strangle add होगा strangle का stop loss होगा 20% ठीक है हमारा जो position होगा अब add the money होगा नहीं होगा add the money से दो दो price मतलब दो strike price out of the money का होगा ठीक है उसके बाद हमारा जो डेली का stop loss होगा वो 2500 होगा ठीक है 2500 होगा अगर overall हमको loss दिख गया तो हम निकल जाएंगे ठीक है और profit हमको जितना आएगा हम लोग ले के चले जाएंगे day end पे ठीक है तो और जो हमारा trailing stop loss का जो criteria होगा वो होगा कि 30% of the premium decay जब भी हो मालने जी कि हम अगर 100 रुपया पे 200 पे हम bank nifty का बेचते हैं अगर call put दोनों तो इसका stop loss 20% है इसका मतलब क्या हुआ इसका 10% होगा 20 और 20% होगा 40 मतलब इसका stop loss होगा हम लोगा 240 points का stop loss होगा अब इसका 240 point का stop loss हुआ, मतलब क्या हुआ, कि अगर 240 हिट हिए तो इसका stop loss हिट हो जागा, लेकिन अगर ये decay होना start हुआ, तो इसका 30% decay हो गया, 30% decay मतलब क्या हुआ, 60 point decay हो गया, मतलब ये 200 वाला 160 का हो गया, तो 240 को हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा 240 का stop loss था, उसको हम लोग 15% से घटा देंगे, ठीक है, तो 15% से अगर हम घटाते हैं, तो 24 और 12, 36 point से घट गया, मतलब लगभग 204 रुपे का stop loss हो गया, ठीक है, इसी तरीके से trail हमारा होते रहेगा, जब-जब 30% का premium decay होते जाएगा, वैसे वैसे हम लोग 50% का SL जो होगा trail करते जाएगे, ठीक है, simple है, यह हमारा rule है, अब इसको हम लोग एक बार आपस्टा पे चेक करते हैं, I hope इसको आप समझ में आ गया होगा, ठीक है, अगर कुछ प्राब्लम होगा तो comment में ज़रूर बतेगेगा, ठीक है, हम पूरा कोश निफ्टी पे आ जाता है, बैंक निफ्टी में आने के बाद, position हम लोग on करते हैं, position हम लोग बात क्या किये थे, कि जो call हमारा call के लिए जो 41,000 का call होगा, वो out of the money होगा, एक और दो, second number पे, इसको हम लोग sell कर दीए, ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, जो put का हमारा out of the money होगा, हम लोग sell कर दीए, एक सेल कर दीए, ठीक है, तो इसका अगर हम, graph अगर देखें, ठीक है, इसका हम लोग बोलते है, इसको हम लोग बोलते है, pay off chart, मतलब हमको इसमें पता चलता है, कि अगर इस range के बीच में रहा market, ठीक है, इस range के बीच में रहा, तो हमको इतने का profit होगा 12,000 का profit होगा capital 1.72 यहां पर दिख रहा है लेकिन caps इसको कैसे कम करेंगे वो भी हम बात करेंगे और इसका वें परसेंटेज 54% है ठीक है तो यह जो दिखाता है profit and loss वो पूरा week का लेके चलता है मतलब पूरे expiry तक अगर आप hold करेंगे तब आपको इतना profit होगा ठीक है लेकिन हमको expiry तक नहीं करना हमको intraday करना है ठीक है simple आपको और एक और चीज इसमें re-entry नहीं करना है maximum क्या होता है कि लोग को option selling में loss करता है adjustment करने के वज़े से adjustment करने से loss आपका कम भी होता है लेकिन आप अगर skilled नहीं है तो adjustment करने से आपका loss भी बढ़ता है ठीक है तो हमको इसमें कोई भी re-entry नहीं लेना है पूरे दिन में बस एक entry लेना है कोई दिक्कत नहीं है जो आप अगर job भी करते हैं तो आप इसको कर सकते हैं बहुत आसानी से ठीक है तो यह हमारा pay off chart हो गया अब इसमें क्या करेंगे अगर इसको capital को घटाना है तो हम क्या करेंगे कि दूर का दूर का क्या करेंगे call or put खरीद लेंगे ठीक है इससे क्या होगा कि हमारा margin बहुत कम हो जाएगा ठीक है और margin कम होगा और थोड़ा सा लॉस भी आपको जैसे मान लिए कि यह कुछ लॉस देंगे पचास रुपाइस और रुपे का लॉस देंगे ठीक है आप सोचिए कि अगर इसको नेकेट खरी देंगे तो आपको प्रॉफिट जादा होगा ठीक है लेकिन आप हैज करके खर देंगे तो प्रॉफिट आपका कम होगा लेकिन यह भी सोचिए कि आपका capital requirement अगर कम हो गया तो overall प्रॉफिट का percentage आपका इंक्रीज हो जाएगा एक लाक बहत्तर एक लाक बहत्तर हजार पर आप रिटर्न बनाते हैं मान लिजें एक लाक का ठीक है तो आपका 60% का रिटर्न हुआ लेकिन हैज करके आप बनाएं अगर असी हजार ही आप बनाएं और आपका capital यूज हुआ एक लाक तो आप उसमें 80% का आप रिटर्न बना रहे हैं ठीक है तो overall आप अच्छे रिटर्न में रहेंगे हेज करने के बाद ठीक है simple आपको समझ में आ रहा होगा अगर हम थोड़ा सा ज्यादा fast जा रहे हैं या थोड़ा सा ज्यादा हम अगर complicated नहीं बोलेंगे easy तरीका समझा रहे हैं लेकिन आपको थोड़ा सा hard लग रहा है तो बताएगा basics से हम चालू करेंगे वीडियो में ठीक है तो एक हम दूर का 88,000 पर आ गया मतलब 1,00,000 के अंदर आ गया तो इससे क्या हुआ हम लोग 1,00,000 के अंदर trade कर पाएंगे profit percentage सेम है ठीक है और हमारा जो profit है वो भी सेम है ठीक है तो यह हमारा payoff graph हो गया यह भी आपको समझ में आ गया कैसे हम लोग को अगर करना है तो कैसे हम लोग margin कम कर सकते ह है और एक और चीज़ बताएं आपको पहले हम जो यह buying किये हैं तो आपको पहले buying करना होगा पहले sell करके buying नहीं करना होगा पहले आप buy कर लिजिए फिर उसके बाद sell कीजिएगा जेरो धाम मत कीजिएगा बाकी brokers का बता रहे है और जब square off करेंगे मतलब जब आप position काटें तो आप पहले sell वाले को execute कीजिएगा पहले sell वाले को square off कीजिएगा उसके बाद buying वाले को square off कीजिएगा तो यह हमारा आपस्ट का काम ख़तम हो गया ठीक है और हमारा अब next क्या बचता है नेक्स्ट हमारा बचता है आपका back testing ठीक है to back testing पे आपको अगर आके हम दिखाएं तो हमारा टाइमिंग तो आपको बताना भूले हैं टाइमिंग होगा 9.35 ठीक है क्योंकि 9 बज्जे से लेके 15 मिनिट तक क्या होता है काफी वोलेटाइल होता है तो हम लोग उसमें इंट्री नहीं लेंगे 9.35 मिन्ट्री लेंगे और एक्जिट टाइम आप 3.15 रख सकते हैं या 3 भी रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है ठीक है यहां पर हम बेस्ट नाम का एक बरा है ठीक है लेकिन आपको फिर से एक बार बना के देखते हैं ठीक है तो एक बार फिर से आपको हम बनाते हैं ठीक है तो यहां से 3.15 लेके चल सकते हैं कोई दिक्कत न ठीक है otm2 इसलिए आपको otm2 सिखा रहे थे यहां पर आपको apply करने के लिए फिर एक put का भी हम क्या करेंगे held करेंगे और यहां से हो गया ठीक है complete अब हम यहां पर stop loss लगाएंगे ठीक है trail SL करेंगे और last चीज क्या करेंगे overall mtm का stop loss लएंगे यह हमारा था फचीस सो का ठीक है फचीस सो मतलब रोज maximum आपका दीन का पचीस सो का loss होगा और minimum आप सोरी maximum loss आपका पचीस होगा दीन का और maximum profit आप अभी देखेंगे ठीक है हमारा stop loss था 20% ठीक है 20% हमारा जो trailing SL था trailing SL हम आपको 30% बनाया है 30% से हम back test किये थे और 25% से किये थे 25% से हमको ज्यादा अच्छा result मिला था 25% और हम लोग जब trail करेंगे तो यह 10% से करेंगे ठीक है वहाँ आपको बताएं कि 30% आपको decay होता है तो 15% आपको stop loss को घटा देना इसमें क्या करेंगे 25% जब decay होता है तो 10% हम stop loss को घटा देंगे और यह हमारा percentage पे आ जाएगा सारा ठीक है percentage पे simple है यह भी 25 ठीक है यह हमारा दस ठीक है तो यह हमारा हो गया strategy का complete हम लोग target नहीं लगाएंगे हम लोग green tree नहीं लेंगे ठीक है simple है सब कुछ समझ में आगया OTM होगा ठीक है 25 stop loss अब 25 हरुदा सब कुछ नहीं है अब हम क्या करेंगे कि इसको back testing करेंगे पिछले 2017 से करेंगे ठीक है 2017 से तो एक बार back testing स्टार्ट करते हैं अब 120 नहीं को आपको समझ में आ रहा होगा ठीक है तो इसी तरीके का video चाहिए आपको तो comment में बताईएगा ठीक है इस मन्थ का तो अगर आप उन्रोल करना चाहते हैं तो mentorship का अगर manifold करना चाहते हैं था हमको WhatsApp पे Daim कर सकते हैं ठीक ऑफो डिस्क्रिप्ट्प्र अपने डाले रहते हैं वहाँ पर लोग आपको वहाँ पर हम लोग हमको WhatsApp पर DM कर सकता है ठीक है आपको नहीं मिलता होगा Contact मेरा काफी लोग comment भी हम देख रहे थे कैसे contact करें तो आप एक बाइ description को check कीजिए और WhatsApp पर message कीजिए वहाँ पर आपको details मिल जाएगा mentorship का ठीक है अभी तक तो कोई course बनाया नहीं है एक price section का ebook है काफी सस्ता सा price है और ebook में काफी सारा value कोशिश की हम देने का तो ebook का check out कीजिएगा और पढ़िए ebook को price section काफी अचा सीख जाएगा उसके बाद यह सब पर आप jump कीजिएगा ठीक है तो back testing में time ले रहा है हो ठीक है तो काफी अचा यह software लग था यहां पर हमको equity curve दिखता है equity curve में आपको क्या दिख रहा है कि यह थोड़ा सा constant strategy है यहां पर आपको हुआ है जब भी आपको losses हुआ है 2020 में हुआ है April March में जबकि Corona crash हुआ था फिर भी उतना बड़ा stop loss नहीं उतना बड़ा drawdown नहीं हुआ तो overall यह अच्छा strategy है ठीक है क्योंकि अभी क्या हुआ है कि अभी कुछ समय में 2022 जब से आया है तब से सारे strategies flat होने लगे हैं नहीं तो loss में जाने लगे हैं लेकिन यह आप देखें यह constantly उपर जा रहा है ठीक है speed फ़ड़ा सा कम है लेकिन constantly उपर जा रहा है तो यह काफी अच्छा है मातली यहाँ पर हम लोग drawdown का अगर हम देखें तो देखें स्टार्टिंग से drawdowns बहुत छोटे थें मतलब 10,000 से कम थें 10,000 से कम drawdown तो आपको 80 90,000 आपको अगर capital लग रहा है ठीक है तो आप 20,000 का एक buffer लेके चल सकते हैं या आप 35,40 का भी buffer लेके चल सकते हैं मतलब overall एक लाग 30,000 एक लाग 40,000 पर यह strategy आप execute कर सकते हैं अच्छे से और इसके बाद अभी आपको पता होगा कि 2022 में April में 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 ठीक है यहां पर अगर मंथली break up का अगर बात करें तो यहां से देखें की minimum losses हुआ है मतलब 400,00,103 रुपय का loss, 2900 का loss, 200 का loss मतलब negligible है एक मंथ में बस loss हुआ अप्रिल में ठीक है उसके अलावा कोई loss नहीं हुआ अगर देखें उसके पहले मन्त में 50,000 का profit हुआ था ठीक है एक लाख के capital पे आपको अगर बता दें एक लाख के capital पे 50,000 का profit हुआ था ठीक है और next month में 16,000 का loss हुआ तो ये कुछ भी नहीं है ठीक है तो एक तरह से इसकों लोग बोच सकते हैं no less strategy क्योंकि ये हमारा minimum loss है negligible है ठीक है और इस 2022 का बात करें 2022 में आपको पता होगा में जून में एप्रिल में में हालत खराब हो गया था सारे strategies का और ये फिर भी profit दिया 9,000 का ये 10% का profit है month का ठीक है अब इसका monthly target लेके चलिए अगर आप डेढ़ लाक से भी कर रहे हैं देढ़ लाक क्यों आपको बोल रहा है रखने के लिए तो capital 90,000 required है वो आपका बचा रहेगा इसलिए डेढ़ लाक लेके चलिए अराम से डेढ़ लाक में होगा ठीक है और आपका yearly return बताएं तो 2017-18 में ये strategies ने कम return दिया लेकिन बेकार return नहीं है लेकिन 2019 में आप देखें तो 100% का return ये अगर आप बोलें सोरी ये हो गया 80% का return 70-80 ये हो गया 100% ये हो गया 110% का return और अभी हमको लगभग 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 60% का return मिल गया है ठीक है और maximum drawdowns भी काफी कम है 2020 में बस 20,000 का loss हुआ था ये return to maximum treaty क्या होता है कि maximum drawdown आपका अगर 20,000 है ठीक है तो उसके हिसाब साबको return कितना मिल रहा है ठीक है समझ रहे है return आपको कितना मिल रहा है maximum तो टोटल प्रोफिट अपन टोटल मैक्सिम्म ड्रोडाउन यह इसका फॉर्मूला है ठीक है तो अगर यह पांच से उपर है तो यह काफी अच्छा है ठीक है और यहां आपको 23 दिख रहा है समझ रहे हैं तो यह बहुत अच्छा स्टाइजी हमको लगा और हम इसको अभी त चाड़ी आपके लिए लाना था जबरदस्त इसी तरीके का तो इसको हम एक्जिक्यूट करना भी सोच रहा है ठीक है चालू करने वाले हैं ठीक है क्योंकि हमको इसमें पोटेंशियल लग रहा है इसको हम एक बार पेपर ट्रेडिंग भी कर सकते हैं इसको ठीक है आप प्रॉफिट का बात करें तो पिछले सतर मंत में 6 लाग का प्रॉफिट हुआ है कैपिटल 1.5 या 1 लाग का ले लिए ठीक है तो यह काफी अच्छा प्रॉफिट है कहीं भी आपको इस तरीका का प्रॉफिट नहीं देखने को मिलेगा ठीक है मैक्सिम ट्रॉड़ाउन इतन 25 था 25 था सॉरी हम 10 पे आपको एक्जक्यूट करा दिया 25 था ठीक है इसलिए आंको बोले एक्सपेक्टेंसी हमको 0.5 तो याद था ठीक है एक्सपेक्टेंसी क्या होता है कि अगर 0.3.5 के उपर अगर स्ट्राइटिजी का ऐक्सपेंसी आ रहा है तो वह काफी उच्छा यह सब थोड़ा से भूल यह थिकला है अभी कुछ दर पहले हैं आटेस्टिंग कर रहा थे लेकिन यह एक्जाक्ट पंदरा का दस क्योंकि क्या होगा है कि 20 पर भी क्तेस्टिंग पर मतलब सब कुछ ना कुछ चेंज करके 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 और बैक्टेस्टिंग कर रहे थे उसमें थोड़ा सा कि कंफ्यूजन हो गया ठीक है तो पंद्रह पर आके एक बार फिट से देख लेते हैं तो यहाँ पर आ चुक है हमारा ड्रोड़न यहाँ पर देखें ड्रोड़न में इसमें कम है वही बोले हैं कि हमको याद था कि ड्रोड़न कम था लेकिन फिर भी यहाँ पर देख था ठीक है और एक्सपेक्टेंसी 0.52 का जैसे आप अपको बताएं यह याद हो गया था आप रोज का जो ट्रेड लिये थे 2017 से आप सबका प्रोफिट लॉस देख सकते हैं ठीक है और यह सारे चीज़ देखके आप काफिस इसमें समझ सकते हैं तो आप देखिए कि एवरेज लॉस ओन लूजिंग डेज अवरेज प्रोफिट यह ज्यादा मैटर नहीं करता रिस् अब चुक्त परसेंट बार आप जीत रहें ठीक है परचपन परसेंट आप जीत रहें कितना जीत रहें तो 1.77 जीत रहें कितना हो गया 97.35 ठीक है अब 44-45 बार हार रहें ठीक है कितना बार हार रहें एक multiply किये उसमें कितना जाता फिर से देख लेता है पच पॉइंट बार जीत रहे हैं 1.77-45 मतलब 52 आप लेके जा रहे हैं घर पे ठीक है समझ रहे हैं 52 परसेंट आप लेके जा रहे हैं घर पे तो यह आपको बोलें आपको risk reward आपको profitable बनाता है maximum लोग यहाँ पर जाएंगे आपका 60-70% win ratio पर जाते हैं लेकिन यह नहीं देखते हैं कि risk reward कितना है risk reward अगर अच्छा है तो आप 52% लेके जा रहे हैं आप अपने घर पे ठीक है मतलब साल के 52% आराम से आप बनाएंगे और यह था हमारे strategy में ठीक है I hope आपको काफी मज़ा आया होगा ठीक है क्योंकि यह सारे चीज़े करने में काफी मज़ा आता है बिसीकली option selling में काफी ज्यादा मज़ा आ रहा है काफी दिन से कर रहा है option buying से ज्यादा आ रहा है वैसे तो इस वीडियो के लिए इतना ही था और पसंद आया हो तो like जरूर कीजेगा और comment में कोई recommendation हो तो जरूर बतेएगा improvement करने का पूरा कोशिश करेंगे चले फिर मिलते हैं अगले बार धन्यवाद